जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे। दोस्तों, उत्तर प्रदेश के जो स्टूडेंट्स हैं, जो बहुत बेसब्री से इंतज़ार कर रहे थे, उनका इंतज़ार की घड़ी जो है ख़त्म हुई है। सरकार ने जो है जो है बहुत अच्छा निर्णय लिया है। जो उत्तर प्रदेश पुलिस का जो है नोटिफिकेशन आ चुका है, लगभग साठ हज़ार प्लस वैकेंसी आई हैं। तो देखते हैं, कंप्लीट बात करते हैं इस वीडियो के माध्यम से, पूरी जानकारी ए टू जेड इंफॉर्मेशन इस वीडियो में, कहीं भी जाने का आवश्यकता नहीं है। ये अगर आपने वीडियो देख ली तो आपकी सारी समस्याओं का समाधान। थोड़ी वीडियो लंबी होगी पर वीडियो बहुत इन्फॉर्मेटिव रहने वाली है आप लोगों के लिए। ए टू जेड क्या क्वालिफिकेशन रहने वाली, क्या फिजिकल, क्या एज, क्या सिलेबस, जो भी रिक्वायरमेंट है तुम्हारी, क्या डॉक्यूमेंट कौन कौन से लगेंगे, कौन से नहीं लगेंगे, क्या है, सारी बात करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। ऑफिशियल वेबसाइट से नोटिफिकेशन हमने डाउनलोड कर लिया है और अंत में इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसी इसका लिंक दे दूंगा, तो वहाँ से आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं इसका। और ये है U P P B P, U P P B P dot government dot in पर उपलब्ध रहेगी और समय सारणी इसकी ये बता रहे हैं कि लोग देख सकते हैं, ठीक है। तो हमने वहाँ से डाउनलोड कर लिया है। अब करते हैं कंप्लीट जो है बात कि इसमें क्या कुछ रहने वाला है, ठीक है। तो अभी <clears throat> जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे। दोस्तों, आप लोगों की इंतज़ार की जो घड़ी थी वो ख़त्म हो गई है। अब हमारे सामने जो है नोटिफिकेशन उत्तर प्रदेश पुलिस का बम्पर भर्ती साठ हज़ार प्लस वैकेंसियों के साथ में लेकर के नोटिफिकेशन के साथ में आपके सामने उपस्थित हुए हैं। तो कंप्लीट बात करते हैं इस वीडियो के माध्यम से, क्या कुछ एज रिलैक्सेशन रहने वाला है, किसको कितना क्या क्वालिफिकेशन रहने वाली है, कब तक फॉर्म अप्लाई करने हैं, कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगने हैं, कब फॉर्म सबमिट की लास्ट डेट है, कितनी फ़ीस रहने वाली है, किसको क्या रिलैक्सेशन मिलना है, E W S, S C, S T, O B C जो भी है, A to Z information this video में। ऑफिशियल वेबसाइट से ये नोटिफिकेशन डाउनलोड कर लिया है। तो अब बात करते हैं और इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको इसका लिंक दे दूंगा, तो वहाँ से आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। जो लोग भाई हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को कर लें सब्सक्राइब, बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि जॉब से संबंधित जो भी नोटिफिकेशन की अपडेट्स है वो आप तक त्वरित पहुँचे और इसकी जो भी समय समय पर नोटिफिकेशन आएंगी वो भी आपको पहुंचाते रहेंगे। अभी कुछ दिन पहले, दो दिन पहले इन्होंने नोटिफिकेशन निकाला था कि कौन कौन से ज़िलों में जो है पेपर होने हैं, पूरा एकदम निर्धारित हो गया है, फरवरी में आपके पेपर हो जाएंगे, ठीक है। तो जी जान से लग जाओ और अपने मैं दस क्वेश्चनों की श्रृंखला जो है हिंदी की स्टार्ट की है, तो वो देखना ना भूलें, ठीक है। तो आज देखो, उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा भर्ती एवं पद्धति बोर्ड उन्नीस सी तुलसी गंगा कॉम्प्लेक्स विधानसभा मार्ग लखनऊ, ये जो इनका एड्रेस है लखनऊ का ये दे रखा है, ठीक है। उत्तर प्रदेश सरकार उत्तर प्रदेश पुलिस का जो हेडक्वार्टर का एड्रेस है ये दिया हुआ है। अब वेबसाइट के लिए बोल रहे देखे देखे, ठीक है। दिनांक तेईस दिसंबर 2023 को ये जो है सूचना विज्ञापन संख्या ये है आपका, ठीक है। <clears throat> तो पुलिस में आरक्षी नागरिक पुलिस के पदों पर सीधी भर्ती 2023। उत्तर प्रदेश पुलिस में पुरुषों एवं महिलाओं के लिए आरक्षी नागरिक पुलिस के पदों पर ये पे बैंड 5200 से अब 20200 ग्रेड पे 2000 नए वेतन पे मैट्रिक के अनुसार में 21700 आपका बेसिक पे रहने वाला है, ठीक है। तो आरक्षी नागरिक पुलिसों की अब देख लेते हैं पुलिस किसकी कितनी है, 60,244 वैकेंसी आई हैं, ठीक है। ये आप लोग देख पा रहे होंगे ये कॉलम में आरक्षी नागरिक पुलिस की भर्ती है। अनारक्षित जो है वह 24,102 वैकेंसी हैं, ई डब्ल्यू एस की हैं 6,024 वैकेंसी, अन्य पिछड़ा वर्ग की हैं 16,264 वैकेंसी, ठीक है। अनुसूचित जाति की 12,650 वैकेंसी, अनुसूचित जनजाति की हैं 1204 वैकेंसी, योग है 60,244 वैकेंसी टोटल, ठीक है। परीक्षा में जो है जो भी कोई रिक्तियां होंगी अप डाउन कर सकते हैं, वो इन्होंने बताया है। आवेदन समय की आवेदन करने का जो है करिकुलम दिया है, तो इसमें देख सकते हैं, ठीक है। <clears throat> ऑनलाइन आवेदन शुल्क जमा प्रारंभ होने की तिथि, ऑनलाइन आवेदन अब्लिक शुल्क जमा करने की प्रारंभ तिथि। कुछ लोग वीडियो पे बता देते हैं कि भैया ये इतनी तारीख से है, इतने तारीख से है, बस काम खत्म। पूरा एकदम ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड किया हुआ नोटिफिकेशन है और आप तक पहुंचाने की जिम्मेदारी हमारी। आपका छोटा सा काम, वीडियो को कर दें लाइक, चैनल को कर लें सब्सक्राइब। ऑनलाइन आवेदन अब्लिक शुल्क जमा करने की आरंभ होने की तिथि 27/12/2023 से स्टार्ट है, ठीक है। ऑनलाइन आवेदन जमने की अंतिम तिथि है 16/1/2024। शुल्क समायोजन एवं आवेदन संशोधन की अंतिम तिथि 18/1/2024। आवेदन शुल्क कितना रहने वाला है वो आप लोग देख सकते हैं। आवेदन शुल्क है चार सौ रुपये रहने वाला है, वो किसी भी श्रेणी के लिए यहाँ पे अभी तक दिया है, ठीक है। अर्हताएँ जो क्या है, भारत का नागरिक हो और यही पूरा दिया है अपना, वो तो आप लोगों को पता ही है, ठीक है। शैक्षणिक योग्यता क्या है, दसवीं एवं बारहवीं कक्षा उत्तीर्ण या सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त उसके समकक्ष अर्हता होनी चाहिए। भारत में विधि द्वारा स्थापित बोर्ड एवं दसवीं एवं बारहवीं कक्षा उत्तीर्ण, दसवीं एवं बारहवीं कक्षा उत्तीर्ण होनी चाहिए, ठीक है। आवेदन करते समय अभ्यर्थी को अपेक्षित अर्हता अवश्य धारित करनी चाहिए तथा उसकी अंक तालिका अथवा प्रमाण पत्र सत्य मतलब सही होनी चाहिए और क्या है, ठीक है, बढ़िया है। अधिमानी अर्हताएँ ये हैं। कोई एडिशनल आपके पास में कोई राष्ट्रीय एनसीसी वगैरह कर रखे हो, कोई डीओ का है, कोई एन एल का है, तो इसका आपको बेनिफिट मिलेगा। आयु है जो है एक एक दो हज़ार तेईस से, अब आयु का गणना देख लेते हैं कब से होने वाली है।
सॉरी, आयु की गणना देख लेते हैं। ये हमारी आयु की गणना होने वाली है। ये इस कॉलम में देख सकते हैं। भर्ती के लिए ये आवश्यक है पुरुष अभ्यर्थी दिनांक एक सात दो हज़ार तेईस को अठारह वर्ष की आयु प्राप्त कर ली हो और बाईस वर्ष की आयु प्राप्त ना की हो, अर्थात अभ्यर्थी का जन्म दो जुलाई दो हज़ार एक से पूर्व तथा एक जुलाई दो हज़ार पाँच के बाद का नहीं होना चाहिए। आप समझ रहे हो? समझ गए। महिला अभ्यर्थियों के लिए दिनांक एक सात दो हज़ार तेईस को अठारह वर्ष की आयु प्राप्त कर ली हो और पच्चीस वर्ष की आयु प्राप्त ना की हो, अर्थात अभ्यर्थी का जन्म दो जुलाई दो उन्नीस सौ अट्ठानवे से पूर्व तथा एक जुलाई दो हज़ार पाँच के बाद का नहीं होना चाहिए। ठीक है। अब पिछड़ा वर्ग के लिए आपको समय समय पर जो है सरकारी नियमों द्वारा आपको छूट मिलेगी। ओबीसी तीन वर्ष, एससी एसटी पाँच वर्ष और प्लस कर लो। ठीक है, अठारह से बाईस वर्ष। चरित्र प्रमाण पत्र, चरित्र आपका अच्छा होना चाहिए। वैवाहिक स्थिति, सिंगल विवाह की न हो, कहूँ डबल दूसरा विवाह न करके बैठो, इस बच्चन का फार्म रिजेक्ट। ठीक है, आओ बता देंगे भैया। शारीरिक स्वास्थ्य एकदम फिट फॉर। भर्ती की प्रक्रिया वो आपको बता दिया है। भर्ती की प्रक्रिया देख लो, ये भर्ती की प्रक्रिया ये वेबसाइट है पर अभ्यर्थियों का आलोकन हेतु उपलब्ध है। ठीक है, लिखित परीक्षा तीन सौ अंकों का पेपर होगा आपका, ये देख लो। लिखित परीक्षा तीन सौ अंकों का पेपर रहने वाला है, समय दो घंटा रहने वाला है। और लिखित परीक्षा निम्नमत चार विषय होंगे। चार विषय कौन कौन से होंगे वो आपको बता देते हैं। देखो, नंबर एक, नंबर दो, सामान्य ज्ञान, सामान्य हिंदी, संख्यात्मक एवं मानसिक योग्यता, अभिरुचि, मानसिक अभिरुचि एवं तर्कशक्ति। अभ्यर्थियों को लिखित परीक्षा में गलत उत्तर देने के लिए ऋणात्मक अंक प्रदान किए जाएंगे। इस लिखित परीक्षा में कुल एक सौ पचास प्रश्न होंगे, जिनके प्रत्येक सही उत्तर के लिए दो अंक निर्धारित हैं। आरक्षी भर्ती के नियमावली के अनुसार उक्त भर्ती में अभ्यर्थियों को प्रत्येक गलत उत्तर के लिए जीरो पॉइंट फाइव ऋणात्मक अंक प्रदान किए जाएंगे। यह लिखित, ठीक है, तो जीरो पॉइंट फाइव अंक मतलब एक क्वेश्चन किया नहीं तो आपका आधा नंबर कट गया। दो क्वेश्चन का है, दो नंबर का है तो आपका पॉइंट फाइव ऋणात्मक दिया इसमें। ठीक है, दो नंबर का है तो एक आपका मान लो चार क्वेश्चन गलत है तो एक क्वेश्चन आपका कट जाएगा। ये बता रहे हैं जीरो पॉइंट फाइव ऋणात्मक अंक प्रदान किए जाएंगे। यह लिखित परीक्षा ओ एम आर आधारित प्रणाली के अनुसार संपन्न कराई जाएगी। ठीक है, तो ओ एम आर बेस आपका पेपर होगा। सब लोग बोल रहे थे कि हाथ से होगा, <clears throat> हाँ ओ एम आर बेस पे होगा तो ओ एम आर बेस पे ही होगा। ठीक है, संलग्न होगा।
एम आर बेस पर होगा, ठीक है, सी बी टी नहीं होगा आपका। लिखित परीक्षा एक से अधिक पालियों में अथवा एक से अधिक दिनांकों को विभिन्न पालियों में विभिन्न विस्तार के साथ संचालित कराए जाने की दशा में ऐसी परीक्षाओं में सम्मिलित होने वाले अभ्यर्थियों द्वारा प्राप्त अंकों का समय, मतलब एक से अधिक डेटों में हो सकता है, ठीक है। विविध प्रक्रिया अपनाई जाएगी, ठीक है। सही उत्तर निर्धारित अंक, सही प्रश्नों की संख्या, और इसे यथावत बोर्ड की वेबसाइट पर प्रदर्शित किया जाएगा। एम आर की आपको तीन कापियाँ मिलेंगी, दो उधर जमा कर देना, एक अपने पास रखना है, ठीक है। अभिलेखों की संख्या एवं शारीरिक मानक परीक्षण, अभिलेखों की समीक्षा, शारीरिक मानक परीक्षण फिजिकल, फिजिकल स्टैंडर्ड देख लो भाई, ठीक है। यहाँ से कर देते हैं शुरू। ये ऊंचाई सामान्य एवं पिछड़े वर्गों के लिए एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर होनी चाहिए। और ये देख लो आपको अनुसूचित जाति और अनुसूचित जन का लिए एक सौ साठ सेंटीमीटर होनी चाहिए। सीना होना चाहिए आपका न्यूनतम सेवेंटी नाइन, मैक्सिमम एट्टी फोर, ठीक है, सत्तर सेंटीमीटर बिना फुलाए और कम से कम बयासी सेंटीमीटर फुलाने के साथ होना चाहिए, ठीक है। टिप्पणी पाँच सेंटीमीटर सीना फुलाव अनिवार्य है, पाँच सेंटीमीटर सीना फुलाव मांगा है, ठीक है, ये देख सकते हैं। महिला अभ्यर्थियों के लिए सामान्य एक सौ बावन सेंटीमीटर ऊंचाई होनी चाहिए और एस सी एस टी के लिए एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर की हाइट होनी चाहिए, ठीक है। महिला अभ्यर्थी विशेष ध्यान दें, महिला अभ्यर्थियों के लिए न्यूनतम चालीस किलोग्राम वेट होना चाहिए, चालीस किलो वेट होना चाहिए, ठीक है। और शारीरिक दक्षता परीक्षण, शारीरिक दक्षता परीक्षण आपका ये देख लो है किसका कितना रनिंग होगी, ठीक है। इस कॉलम को पढ़ो जरा ध्यान से। अभिलेखों की समीक्षा एवं शारीरिक मानक परीक्षा के सफल होने पाए गए अभ्यर्थियों के अभिलेखों की समीक्षा एवं शारीरिक मानक परीक्षा में सफल पाए गए अभ्यर्थियों से शारीरिक दक्षता परीक्षण में सम्मिलित होने के लिए अपेक्षा की जाएगी, जो अहरकारी प्रकृति की होगी। इस शारीरिक दक्षता परीक्षा में होने के लिए शामिल होने के लिए तो फोर पॉइंट एट किलोमीटर की दौड़ होगी पच्चीस मिनट में, और महिला अभ्यर्थियों में टू पॉइंट फोर किलोमीटर की दौड़ चौदह मिनट में पूरी करवानी होगी। उसमें ऐसा नहीं है कि एस सी के हो तो कम दौड़ोगे, पूरा सबको बराबर है। और ओ बी सी के हो, जनरल के हो तो आपको ज़्यादा ऐसा नहीं है। चयन तथा अंतिम योग्यता सूची शारीरिक दक्षता परीक्षा में पाए गए अभ्यर्थियों से बोर्ड लिखित परीक्षा में प्रत्येक अभ्यर्थी द्वारा बोर्ड द्वारा तैयार बस हो गया। आरक्षण एवं आयु की सीमा में छूट दिया जाएगा, ये आपको मैंने बता ही दिया था कि आयु सीमा में आपको छूट दी जाएगी, ये आप पढ़ सकते हो, ठीक है। और जो आपका ई डब्ल्यू एस का आपका सर्टिफिकेट आपको चाहिए चाहिए लंबवत और वर्टिकल आरक्षण जो आपको मिलेगा, सीधा आरक्षण अनुसूचित जाति के लिए उत्तर प्रदेश लोक सेवा जाति प्रमाण पत्र।
ये पाँच वर्ष की छूट मिलेगी आपको, दे दिया है, ठीक है। ये कहाँ से आपको बनवाना है मार्कशीट, ये आप, आपको कहाँ से बनवाना है आपको दे दिया है, ठीक है। अनुसूचित जनजाति के लिए पाँच वर्ष का ये आपको रहने वाला है, ठीक है। ये पाँच वर्ष का प्रमाण पत्र, जात प्रमाण पत्र, ये जात प्रमाण पत्र अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए ये दे रखा है, ठीक है। ऐसे आर्थिक रूप से कमज़ोर जिला अधिकारी द्वारा और डीएम के द्वारा ईडब्ल्यूएस का प्रमाण पत्र लगता है, आपको पता ही होगा। अब्लिक तहसीलदार से उप जिला तहसीलदार से बनेगा। क्षैतिज हॉरिजॉन्टल आरक्षण दे रखा है आपका प्रमाण पत्र जिला अधिकारी द्वारा, स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों द्वारा, भूतपूर्व सैनिकों से यूनिट डिस्चार्ज प्रमाण पत्र तीन वर्ष का प्लस सम यूनिट अधिकारी प्रभारी द्वारा, सैन्य द्वारा ये दिया रखा है, ठीक है। होम गार्ड्स केवल पुरुषों के लिए, इसमें कोई एज की रिलैक्सेशन नहीं दिया है आपका, ठीक है। समादेश संख्या महिलाओं के लिए आपका दे रखा है, ठीक है। ये हो गया आपका। नीति बताई है वही आपकी। आज स्वतंत्रता सेनानी तो बहुत कम होते हो, आप लोगों को इतना तो कोई होगा नहीं भाई, ठीक है। ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया ये देख लो, ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया आप लोग देख लो। ये अभ्यर्थी को बोर्ड की website H T T P dot slash U P P B P B dot government dot in पर जाकर ऑल नोटिफिकेशन एडवर्टाइजमेंट को क्लिक करना होगा। तत्पश्चात आरक्षी नागरिक पुलिस के लिए रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करके आगे की प्रक्रिया पूर्ण करना होगा। सभी अभ्यर्थी केवल आवेदन पत्र प्रारूप भरे जाने हेतु निर्देश को सब भली बात समझ लें और तदनुसार आवेदन करें। इसके बाद अभ्यर्थी को आवेदन शुल्क का भुगतान ऑनलाइन डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड के माध्यम से करना होगा। हेल्पलाइन नंबर आपको ये दे दिया है, ठीक है। ये हेल्पलाइन नंबर, कोई समस्या तो यहाँ पूछ कर सकते हो। ऑनलाइन का भुगतान आपको करना है, credit card, debit card, internet banking ये वगैरह दिया है, ठीक है। शैक्षणिक एवं संबंधित प्रमाण पत्रों की डिजी लॉकर के माध्यम से अपलोड करना होगा। डिजी लॉकर के माध्यम से अपलोड करना अभ्यर्थी की अपेक्षा की जाती है कि वे आवेदन पत्र, फोटोग्राफ एवं हस्ताक्षर ये आपको दिया है, ठीक है। कितने कितने के बी का आपका साइन होना चाहिए, ठीक है। तो ये पढ़ लो। ये आवेदन पत्र अभ्यर्थी अपनी रंग रंगीन फोटो आवेदन में उल्लिखित निर्धारित आधार पर बीस के बी तथा अधिकतम पचास के बी हस्ताक्षर, न्यूनतम पाँच के बी तथा अधिकतम बीस के बी, ठीक है।
फ़ोटो रंगीन होनी चाहिए जिसमें फ़ोटो का लगभग सत्तर प्रतिशत भाग चेहरे का आच्छादित हो। सेवेंटी फाइव परसेंट तो आपका फेस आना चाहिए इतना, ठीक है, बाकी और कुछ नहीं दिखाना है। छः महीने के भीतर का ही हो। सफ़ेद या हल्के ग्रे रंग की सादी पृष्ठभूमि आवश्यक है। बैकग्राउंड जो है आपका सफ़ेद या हल्के ग्रे रंग का सादी पृष्ठभूमि आवश्यक है, ठीक है। ठुड्डी से शिखर तक का साफ दिखाई देना चाहिए, पूरा एकदम बताया आपका क्लियर। आवेदन की प्रक्रिया कैसे करनी है वो आपको भर्ती से संबंधित अन्य महत्वपूर्ण निर्देश ये दिए हैं, वो मेन मेन जो आपको इम्पॉर्टेंट थे वो आपको बता दिए हैं। अब चलते हैं सिलेबस, लिखित परीक्षा का पाठ्यक्रम आपको मैंने बोला था कि कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देंगे this video के माध्यम से। सो प्लीज़ जो भाई लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। जॉब से संबंधित, ऑल इंडिया जॉब से संबंधित नोटिफिकेशन आप इस चैनल पर प्रोवाइड करवाई जाती है। सामान्य ज्ञान आपका देख रहे हो, ये सामान्य ज्ञान है। अब सामान्य ज्ञान में क्या-क्या पूछा जाएगा, सामान्य विज्ञान, भारत का इतिहास, भारतीय संविधान, भारतीय अर्थव्यवस्था एवं सांस्कृतिक, भारतीय कृषि, वाणिज्य, व्यापार और सामान्य हिंदी में से हिंदी और अन्य भारतीय भाषाएँ, हिंदी व्याकरण का मौलिक ज्ञान, मौलिक ज्ञान, हिंदी वर्णमाला तद्भव तत्सम, पर्यायवाची पूरा ही पढ़ना है, ठीक है। संख्यात्मक एवं मान, मानसिक योग्यता, संख्यात्मक एवं मानसिक योग्यता, संख्या पद्धति, सरलीकरण, दशमलव भिन्न, ठीक है, लासा मासा और रेसो प्रपोर्शन, लाभ हानि, प्रतिशत, साधारण ब्याज, चक्रवृद्धि ब्याज, समय, time and work, average, time and distance, mensuration, ये मानसिक योग्यता पढ़ना है आपको, ठीक है। परीक्षण क्या क्या पढ़ना है और मानसिक अभिरुचि में क्या क्या पढ़ना है, ये सब दिया हुआ है। तो कंप्लीट जो है बात कर ली है इस वीडियो के माध्यम से, क्या क्या आपके संलग्नक रहेंगे डॉक्यूमेंट, उनका प्रारूप कैसा रहेगा वो आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। सेम ऐसा ही प्रारूप होना चाहिए, इधर उधर का नहीं होना चाहिए, ठीक है। कि कोई बोलता नहीं इतना चल जाएगा, नहीं चलेगा, ये आप रखो इसकी स्क्रीनशॉट अपने पास में और सेम ऐसे ही बनवाओ, ठीक है। प्रारूप टाइप करवा करके वो वैसे दे देते हैं वहाँ पे अपने आप जाओगे आप, ठीक है। तो हो गई ये कंप्लीट बात। अगर जो <clears throat> कोई और इन्फॉर्मेशन मिलती है तो हम आपको त्वरित प्रोवाइड करवाएंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।